सुवरा मुनियम खामी को ये ट्वीट आने वाली चीजों के बारे में बताता है कि भारती अंता पार्टी में भी अंदर खाने बहुत शल रहा है पे बावा राम देव गेरिव वस्तर पहन के करते थे तो भारत के लोगों को लगता था कि भाई एक बावा आए जूट नहीं बूल सकता दोस्त और मस्कार मैं मनुशकुआ शर्मा एक बार फिर आपके बीच में उड़े हुए हैं चले और बले उन न लोगों के जो कभी प्रिधान मंतरी मोदी जी की जो दी तारीफ करते थे बड़े बड़े काम करते थे जी हाँ एक जो हैं डेड़ आंख वाले बाबा सोशल मीडिया पर उनको बोला जाता है कानिया बाबा बोला जाता है पता नहीं क्या क्या कहके उनको बिजजद किया जाता है अन्ना अजारे हों या राम देव हों सब को एक तरह से बिजद किया पड़ेगा इस तरह के दावे बावा राम देव गेर वस्त रुपेहन के करते थे तो भारत के लोगों को लगता था कि भाई एक बावा आए जूट नहीं बूल सकता लेकिन वो नहीं जानते थे कि बावा आगे चल के इतना बड़ा वियापारी बन जाएगा कि इसका बिजनि से लगाव होगा जरा बताईए मैं मोधी जी के भक्तों से पूछता हूँ क्या कोई ऐसा सादू होगा जिसको माया से प्यार होगा जो राम राम जपना पराया माल अपना का नारा लेकर के एक ही नारा लेकर आया हो मोधी मोधी जपना पराया माल अपना और अदानी के साथ उसके रिष्टे हो गए हो किसके भाई तेल वेचनाएं घी भी भी कुछ भी भी को सब पास हो जाएगा सरकारी तो अपने आदमी हैं प्रदान मंतरी मोधी को हमने बोर्ड जो दिलवाया था भाई इतनी बात मैं ना कहता अगर ये बात इतनी मुनासिब ना होती बावा राम देव के समर्थकों को जरूर ये बात बुरी लग रही होगी भाई देंदा पार्टी के समर्थकों को ये बात जरूर बुरी लग रही होगी और भक्तों को तो आग लगी होगी बर्नौल की जरूरत पढ़ जाएगी तो बर्नौल खरीद लेना पैसे में बेज दूँगा आग लगी होगी तो बावा राम देव जैसे जिनको सोशल मीडिया पर बोला जाता है हराम देव हराम देव बाबा मतलब राम देव बाबा सम्माननी है राम देव बाबा के बारे में भाईया आज चर्चा में आगे सम्माननी है चर्चा में इसलिए आए कि इन्होंने जो था अपनी बेज़ती खुद खरा ली क्योंकि इन्होंने भाई साब ने क्या किया कि भाई साब ने एक अपना ट्वीट हटा लिया पुराना वो ट्वीट पुराना इन्होंने इसलिए हटाया कि इनकी बड़ी जो थी छिछालेदारी हो रही थी ट्वीट इसले भी हटाया क्योंकि क्योंकि ट्वीट में इन्होंने लिखी ऐसा कुछ दिया था जो इनकी छिछारे दारी कराने के लिए काफी था बावा राम देव ने काला धन बापस आये तो पैट्रॉल 30 रुपे मिलेगा वाला ट्वीट डिलेट कर दिया बैसे तो स्वामी राम देव काफी लंबे से किसी ने किसी बियान को लेकर के हमेशा से चर्चा में रहते आये हैं शोशल मीडिया पर बावा राम देव सबसे ज़्यादा अगर किसी बात को तरजीहत देते हैं बाई जो है डाक्टर केस भारत द्वाज का एक ट्वीट आता है बावा राम देव के बारे में जाने माने लेखक हैं जाने माने कई किताबे लिख चुके हैं अपने प्रॉफिसर साब केस भारत द्वाज डाक्टर केस भारत द्वाज पेस दी हैं उनका जो ट्वीट वो जो करते हैं उसमें लिखते हैं राम देव ने 30 रुपे लीटर पैटरल वाला ट्वीट कर दिया डिलीट अब डूमरो राम देव जी शाह को और अमी शाह और मोदी जी को ले करके बड़े तलक टिपड़ी उनकी होती है और इनके बारे में हजूर आला के बारे में ख़बरे चपती हैं तो वो ख़बरें वहां से हफटा दिया आती हैं वो सारे आर्टिकल और वो सारे समाचार बावा राम देव को ख़लाब जो छपए थे भो हबागे जातए लेकिन उस टाइम पर जो लो आर्टिकल का हवाला डाक्टर केस भारत दौास दे र अधर आता नहीं है अन्ना का गन्ना अन्ना पर इतने गन्ने वरसाएंगे लोग अगर अन्ना कहीं चौराइवे मिल जा मैं तो बोलता हूं कि मोदी जी को चौराइवे मत बेज़ो अन्ना को बेज़ दो अन्ना से तो मतलब जो है लोग चिड़े बैठे हैं ऐसे अन्ना पर ज के तरफ बढ़ती जा रही ये ग्राफ की तरह भाई जीना है ना बेरोजगार होगे लोग, सारे लोग होगे, क्राइम बढ़ रहे हैं बेरोजगार वाले लोगों के, लेकिन इस बारे में किसी का कोई ध्यान नहीं है, अब धमाका अगला आता है, एक जटका भारती अंता पा सवामी जो हैं बोलते हैं बहुत सीधे-सीधे बात करते हैं, एक दम स्टेट फारवर बात करते हैं, सुपरा मन्यम सवामी क्या बोलते हैं, कि सुप्रीम कोर्ट हैज हैं इन दा लखेंपूर केस, दा यवपी गवर्णनेट इस गल्टे ऑफ राइंगी इड़ इड्स हैट, this is a catch 22 danger for CM Yogi those in the BJP who had wanted to remove Yogi from CM Post have now got a pretext it is now Amisha Junior Minister Sun on CM Post at stake Amisha के Junior के नेता के बच्चे को बचाने के लिए योगी ने अपनी प्रिदान मुख्यमंतर की कुरसी को दाप पे लगा दिया है और जो लोग UP में योगी को CM नहीं देखना चाते हैं भारतियनता पार्टी के लोग उन्होंने उनके खलाफ जो है जंग छेड़ दी है सुवरा मन्यम स्वामी का ये ट्वीट आने वाली चीजों के बारे में बताता है कि भारतियनता पार्टी में भी अंदर खाने बहुत कुछ चल रहा है लेकिन यहां प्रिंका गांधी ने थोड़ी सी हलचल मचाई हुई है राजनिती में भी गुदी मीडिया में भी और महिलाओं के बीच भी जिस तरह से प्रिंका गांधी ने एकदम से बिंदास खुले पंद से ऐलान किया चालिस परसेंट का बहुत सी फीमेल पत्रकार भी जो हैं सीधे सीधे सवाल करने लगी हैं उलजने लगी है तो दोस्तो सुबरा मन्यम स्वामी ने जो कहा उसके बारे में आप क्या सोचते हो और बावार राम देब जैसे बहरू पिये बगला भगत को बगला भगत भाई सोशल मीडिया वोल ला है आम नहीं बोल ले बगला भगत जो है उसके बारे में आप क्या सोचते हो कॉमेंट कीजी और कॉमेंट इतने कीजी कॉमेंट के बारे मैं पता चले कि आप ने बहुत अच्छे कॉमेंट की और कॉमेंट मिलने के बाद मैं जो भी अगला वीडियो बनाऊंगा ता उसके बारे में ही बनाऊंगा आंदोलन में कि सिंदू बॉर्डर से हटने के लिए निहंगों को रिश्वत देने की पेशकश जो थी अपने भाई साव ने दी निहंग प्रमुख से बोले भाई दसलाग रूबे देंगे किरिशी मंतरी केंद्य किरिशी मंतरी नारें सिंग तोमर से मुलाकात की तस्वीर आ आप अट जाएए अगर इश्वत खूरी की बात जब पॉबलिक दोमेन में आती है तो बाकी में लगता है कि ये सरकार कुछ भी कमाल कर सकती है कैसा भी कमाल कर सकती है देश को भी बेख सकती है संपत्तियां तो बिकी चुकी है सब कुस तो बिक चुका है अब देखना ये बाकी है कि ये किस किस को खरी देंगे जिन जिन का इमान विका हुआ है वो सब बिक चुके हैं बिधायक हों एमेले हों सांसद हों और जो बिके हुए लोग है वो इनके साथ हैं चाहे सिंधिया जी पर आरोप लगाएं क्या लगाएं क्या वोलें अब किसी को उत्राखंड क बिदायकों को क्या हो लें नेता जीते हैं कांग्रिस के नाम पर चले जाते हैं बीजेपी की ठैली तो ऐसे लोग जाते हैं जनकी महत्वा कांग्छाएं पूरी नहीं होती है तो दोस्तो इन जालों से बचना है क्योंकि जिस तरह से क्रिशी मंत्री अगर निहंगों को भी एक वो दे सकते हैं क्या लालच के दसलाख रुपे तो फिर ये चैनलों को खरीदना कहां दूर की बात है चैनल तो पहले सी खरीदे हुए तो नरे सिंग तुमर पर भी कॉमेंट करना मत भूलिएगा दोस्तो तो आज इस ख़वर पर भी कोई ख़वर आपने पढ़ लई होगी ख़वर शायद पुरानी भी होगी है और नहीं हो तो फिर इसको बैरल कीजिए शियर कीजिए ठीक है तो दोस्तो इवादा रहा मिलूंगा फिर एक बार फिर फुर जोश के साथ थोड़ा ठीक हो रहा हूँ ताइम लग रहा है ना तो इसलिए एक वीडियो आता है लेकिन अब जल्दी से बहुत सारे वीडियो आपको देखने को मिलेंगे दोस्तो नमस्कार जैहिन दोस्तो बावा राम देव को क्या कहना चाहिए कॉमेट में लिखेगा सुवरा मन्यम स्वामी ने क्या कहा ये भी लिखेगा और सही बात तो ये है दोस्तो की बस आपकी वानगी है जिस तरह से हम जी लेते हैं नमस्कार